अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके और बहुत खुश हैं हम। 500 साल बाद मंदिर बनाया है राम जी का और
जय श्री राम, जय श्री राम।
तो ये है लता मंगेशकर चौक, यहाँ पे लोग आके फ़ोटो खिंचाते हैं, बहुत ही प्यारा लगता है यहाँ पे। और ये है फाइनली रात का व्यू जो बहुत ही सुंदर दृश्य एक बार दिखाता है।
अच्छा फील हो रहा है मतलब शानदार जो बिगड़ नहीं सकती है आराम से बनी हुई है।
और ये दीपक तो आपने देखा ही होगा, लगभग इसमें 500 किलो घी पड़ेगा और ये दो ढाई महीने तक जलेगा। और ये है लेजर लाइट के द्वारा मन को मोहित कर देने वाला सुंदर दृश्य।
सबसे मेन information ये है कि अगर आप आ रहे हैं तो पानी की बॉटल अपने साथ ज़रूर कैरी करें, क्योंकि अंदर पानी की बॉटल्स नहीं मिलती हैं।
तो दोस्तों welcome back to our new blog. दोस्तों आज हम आए हुए हैं Ayodhya नगरी में। तो दोस्तों यहाँ पे बहुत सारी अफवाहें चल रही हैं, जैसे कि रूम नहीं मिल रहे हैं और बहुत सारी भीड़ है, तो इसलिए हम आपको आज पूरा ब्लॉग दिखाएंगे। और सबसे पहले आपको दिखाते हैं अपना रूम, जो कि हमें बहुत सस्ते में बहुत अच्छा रूम मिल गया। तो हम रात में यहाँ पहुँचे थे, सबसे पहले आते ही हमने रूम लिया। आइए दिखाते हैं आपको रूम का विजिट कराते हैं। तो आइए दिखाते हैं आपको अपना रूम। तो ये है हमारा रूम जो हमें एक हज़ार रुपये में पड़ गया और इसमें अटैच ही लैट्रिन बाथरूम है। तो दोस्तों इस रूम को अगर आपको लेना हो तो हम इसका नंबर जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे और कुछ भी information चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं और हमसे पूछ सकते हैं। तो आइए चलते हैं अब हम मंदिर की तरफ, जो हमारा पास में ही मंदिर है। तो हमने यहाँ पे लगा दिया अपनी गाड़ी और यहाँ पे लिया था हमने रूम। तो दोस्तों अब चलते हैं हम लोग मंदिर की तरफ, लेकिन बारह बज चुका था तो हमें भूख भी लग चुकी थी, तो हमने सोचा चलिए कुछ खाते हैं। तो यहाँ पे हमने एक एक आलू का पराठा खाया और उसके बाद हम लोग यहाँ से निकल दिए मंदिर की तरफ। तो दोस्तों ये है एंट्री द्वार, यानी कि यहाँ से हम करेंगे एंट्री। तो और यहाँ से मंदिर जो है वो ढाई किलोमीटर दूर है, तो यहाँ से आप टुक टुक भी कर सकते हैं, लेकिन हम लोग पैदल यात्रा करेंगे जिससे कि हमारा ब्लॉग बहुत अच्छे से बन पाए और बीच की जितनी भी चीज़ें हम अपने ब्लॉग के थ्रू आप लोगों को दिखा सकें।
Ayodhya धाम में आप सभी का स्वागत है।
तो आप जिस शहर से भी हैं उस शहर से आप ट्रेन से भी आ सकते हैं और यहाँ पे आप ये स्टेशन पे उतरेंगे और यहाँ से केवल डेढ़ किलोमीटर है प्रभु श्री राम जी का मंदिर। और रामायण कालीन का एक सुंदर सा दृश्य बना हुआ है जहाँ पे भरत जी बैठे हुए हैं। जब प्रभु श्री राम जी को चौदह साल का वनवास मिला था तब Ayodhya का राजा भरत जी को बनाया गया, लेकिन भरत जी ने अस्वीकार करते हुए एक ही बात कही कि प्रभु श्री राम जी जब भी Ayodhya वापस आएंगे तो ये राज सिंहासन वही संभालेंगे और उनकी खड़ाऊ लेके इंतजार करते रहे। और ऐसे करके शत्रुओं पे विजय पाई थी प्रभु श्री राम जी ने। और इस दृश्य को तो आप बिल्कुल ही नहीं भूल सकते। ये वही हिरन है दोस्तों जो रावण ने माता सीता को हरण करने के लिए जाल बिछाया था जब प्रभु श्री राम जी इसको लेने के लिए भागे थे, और उसी समय रावण अपने पुष्पक विमान में माता का हरण करके ले गया था और जटायु जी ने रोकने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नाकामयाब रहे और लड़ते लड़ते अपने प्राण को निछावर कर दिया।
तो जैसे जैसे आप मंदिर की ओर बढ़ते रहते हैं तो यहाँ पर पानी की फ्री सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं। तो हमें लग रही थी बहुत ज़्यादा प्यास और हमने यहाँ पर दो बोतलें ले ली हैं।
और रामायण कालीन से जुड़े हुए और भी दृश्य यहाँ पे बनते हुए। और ये है महान संगीतकार लता मंगेशकर चौक। और इससे जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं यहाँ पे आता है राम पौड़ी।
राम से स्नान कर रहे हैं, बैठे हुए हैं।
यही वो जगह है जहाँ पे दीप प्रज्वलित होते हैं। आपने देखा होगा दिवाली पे बहुत लाखों दिए यहाँ पे जलाए जाते हैं।
और दोस्तों फाइनली अब हम चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पे देखिए भंडारा होता रहता है, आप लोग यहाँ पे निःशुल्क भंडारा खा सकते हैं। भव्य भंडारा यहाँ पे लगा रहता है, बहुत ही स्वादिष्ट भोजन होता है यहाँ पे। और आप आगे भी यहाँ पे कई जगह भंडारा चल रहा था, तो ये लोग बुला रहे थे कि आइए भंडारा खा के जाइए, लेकिन हम लोग खाए हुए तो हमने सोचा पहले दर्शन करने चलते हैं। तो जैसे हम आगे बढ़े हमें दिखता है कुछ ये नज़ारा और आगे पड़ जाती है हनुमानगढ़ी। तो हनुमानगढ़ी पहले हम प्रभु श्री राम के दर्शन करने के बाद हनुमानगढ़ी जाएंगे। और यहाँ पे आरोही जी थक चुकी हैं, तो फाइनली अब हम पहुँच चुके हैं मेन द्वार पे, जहाँ पे प्रभु श्री राम जी आगे विराजमान हैं। तो यहाँ पे हम बैरिकेडिंग के अंदर अब चलते हैं। तो सभी की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा पुलिस फोर्स तैनात है और आगे ही विराजमान है हमारे प्रभु श्री राम जी। सो दोस्तों जैसे ही आप अंदर के लिए बढ़ते हैं और आपके माता पिता अगर आपके साथ आ रहे हैं और अगर वो किसी कारणवश नहीं चल पा रहे तो व्हील चेयर की सेवा भी यहाँ पे उपलब्ध है, जो यहाँ के सेवादार यहाँ पे खड़े रहते हैं और आपको अंदर तक मंदिर तक लेके जा सकते हैं। तो आरोही जी यहाँ पे थक चुकी थी तो इनको चल नहीं पा रही थी, तो इन्होंने अपने शूज़ उतारने सही समझे कि इनके पैरों में दर्द होने लगा था, तो इन्होंने जूते हाथ में ले लिए। वैसे भी आगे चल के जूते उतारे जाएंगे। और यहाँ पे लगना शुरू हो गए थे प्रभु श्री राम के जयकारे और हमने भी लगाए जय श्री राम के जयकारे।
जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम।
तो दोस्तों फाइनली आ चुका है ये चेक पोस्ट और यहाँ से आगे अगर आप बीड़ी, सिगरेट, गुटखा, तम्बाकू ये सब खाते हैं तो वो यहीं आपको फेंकनी पड़ती हैं, इसके आगे आप नहीं ले जा सकते। और यहाँ पे हमने रखे अपने जूते वगैरह उतार के, इससे आगे हमने पैदल ही यात्रा करनी होती है, तो यहाँ पे आप लोग भी अपने सेफली रख सकते हैं।
यहाँ पे जो है, यहाँ से आपको आगे कैमरा या इलेक्ट्रॉनिक सामान जो भी आपका कैमरा, माइक वगैरह या वॉच वगैरह आपको आगे ले जाना मना होता है, इसलिए यहाँ पे आप लॉकर की सेवा उपलब्ध है। यहाँ पे हम सब लोग अपने मोबाइल वगैरह सारा लोग यहाँ पे रख देते हैं, जमा कर देते हैं। यहाँ से हम लोग फिर पैदल
यात्रा करते हैं और चलते हैं प्रभु राम जी के दरबार। और ये देखिए बाहर से नज़ारा अपने प्रभु श्री राम जी के मंदिर का, और इतना अच्छा मंदिर बना हुआ है कि हमारा तो देख के बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि यहीं पे रह जाओ। और फाइनली दर्शन हो गए थे हमारे प्रभु श्री राम जी के। वो देखिए सामने विराजमान है हमारे राम जी। और प्रभु की प्रतिमा को देख के ऐसा लगा कि साक्षात प्रभु श्री राम जी ने दर्शन दे दिए। तो अब आ गए हम लोग बाहर।
Ayodhya धाम में श्री राम नगरी और यहाँ पे हमने बहुत अच्छे से दर्शन किए अंदर के और बहुत अच्छा लगा हमें श्री राम जी के दर्शन करके।
और एक बार बहुत ही सुंदर नज़ारा पीछे मंदिर का। तो यहाँ पे आके बहुत ही मन हमारा बाग बाग हो गया। यहाँ से जाने का मन ही नहीं कर रहा था, लेकिन जाना तो पड़ेगा क्योंकि आगे का व्लॉग भी हमें शूट करना है। आइए आप चलते हैं बाहर की तरफ। और जो पुराना वाला मंदिर था ना त्रिपाल के नीचे, वो यहाँ पे था, इस जाल के पीछे वो वाइट वाइट जो दिख रहा है वहाँ पे लोग पहले
प्रभु श्री राम जी के दर्शन करने आते थे। अभी वहाँ पे बन गया है, पहले यहाँ पे था तो लोग यहाँ पे दर्शन करने आते थे। तो आइए चलते हैं अब हनुमानगढ़ी की तरफ। सो फाइनली पहुँच चुके हैं हम लोग हनुमानगढ़ी और हनुमानगढ़ी में है हनुमान जी का मंदिर, यानी कि साक्षात हनुमान जी यहाँ पे विराजमान है। जब प्रभु श्री राम जी साकेत धाम गए थे तो यहाँ का राजा यानी कि अयोध्या का राजा प्रभु श्री राम जी ने हनुमान जी को बना दिया था। तो आइए जानते हैं हनुमान जी को कब और कैसे और क्यों बनाया था राजा।
पहले तो ये है कि रामकोट क्षेत्र में ये आता है मंदिर। दूसरा है कि जब राम जी साकेत धाम जाते समय अयोध्या का राजा हनुमान जी को बना के गए हैं। आपने दर्शन किया होगा तो हनुमान जी नीचे बैठे हुए हैं और राम परिवार पीछे ऊपर है। तो हनुमान जी एज ए सेवक अयोध्या में राजकार्य कर रहे हैं और रामकोट की रक्षा करते हैं। रामकोट का क्षेत्र बहुत बड़ा है, करीब दो किलोमीटर का क्षेत्र आता है। और राम जी का महल, राम जन्मभूमि, कनक भवन, दशरथ जी का महल, राजद्वार मंदिर, ये जो मुख्य मंदिर हैं सब रामकोट क्षेत्र में आते हैं, जिस कारण से ये हनुमान जी की सबसे प्रसिद्ध पीठ है। राम जी साकेत धाम जाते समय अपने हनुमान जी को अयोध्या का राजा बनाए हैं और चिरंजीवी होने का जो है वरदान सीता जी ने दिया हुआ इनको, जिस कारण हनुमान जी यहाँ पे प्रत्यक्ष रूप से विराजमान हैं। ये अयोध्या में हनुमानगढ़ी का प्रसिद्धतम पीठ है और ये यहाँ की महत्ता है।
तो भैया की शॉप इस मंदिर के ठीक सामने ही है और भैया ने बहुत अच्छे से जानकारी दी हनुमानगढ़ी के बारे में। अब हमने इनसे प्रसाद लेकर और चलते हैं प्रभु के दर्शन करने के लिए और उनको प्रसाद चढ़ाने के लिए। तो देखिए कितनी ज़्यादा भीड़ है और यहाँ पे तो फाइनली दोस्तों प्रभु जी के दर्शन हो चुके हैं, साक्षात विराजमान हैं बजरंग बली जी यहाँ पे। ये कीजिए आप दर्शन बजरंग बली जी के और जल्दी से हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। हनुमान जी सबकी मनोकामना पूर्ण करें। और ये हैं प्रभु श्री राम, सीता जी और लक्ष्मण जी। और यहाँ से देखिए साक्षात वो बैठे हैं हमारे हनुमान जी। तो दोस्तों यहाँ से हमने दर्शन अच्छे से कर लिया और हम निकल चुके हैं अब दशरथ महल की तरफ। और यहाँ से हम बाहर जा रहे हैं और ये देखिए मंदिर अभी ये बन रहा है, मतलब और अच्छे से डेवलप हो रहा है मंदिर। और फाइनली अब हम यहाँ से निकल चुके हैं और आ चुके हैं दशरथ महल की तरफ। यहीं पे प्रभु श्री राम जी अपने बालपन में खेलते थे और अब आरोही जी बताएंगी इसकी विशेषता।
ये दशरथ महल है जहाँ पे राजा दशरथ जी रहते थे और ये उसी के उन्हीं का मुख्य द्वार है, ठीक है। यहाँ पे जो राम जी थे उनको यहीं से वनवास दिया गया था। और यहाँ के आप गेट देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी हैं और इनकी लंबाई को आप देख ही सकते हैं।
बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली से बनाया गया है इसको।
फिर जैसे ही हम गेट से अंदर बढ़े तो यहाँ पे चल रहा था भंडारा, जहाँ पे मिल रही थी इडली और सांभर। तो बहुत ही स्वादिष्ट ये भोजन था, तो हमने सोचा कि भूख भी लग रही है और करते हैं भोजन। उसके बाद भोजन करने के बाद हम चल दिए दशरथ महल में अंदर। फाइनली दोस्तों ये है राजा दशरथ जी का महल। तो यहाँ पे प्रभु श्री राम जी का ना कि बचपन गुजरा दोस्तों, बचपन से लेके 19 साल तक की एज तक प्रभु श्री राम जी यहीं पे रहे और उन्होंने यहीं पे अपना बचपन काटा। और यहाँ पे जो प्रतिमाएं हैं राजा दशरथ जी की भी हैं और बाल अवस्था से लेके 19 साल तक प्रभु श्री राम जी यहीं पे अपने स्वरूप में विराजमान रहे। तो आइए अब हम आपको लेके चलते हैं कनक भवन में, जो कि प्रभु श्री राम और सीता जी का महल कहलाया जाता है। तो इसकी टाइमिंग जो ओपन होने की है वो सुबह 8 बजे ओपन हो जाती है और आप 11:30 बजे तक यहाँ पे प्रभु श्री राम जी के दर्शन कर सकते हैं। उसके बाद शाम को 4 बजे से लेके आप 9 बजे तक दर्शन कर सकते हैं। तो आइए अब हम आपको लेके चलते हैं अंदर महल में। तो ये है अंदर से नज़ारा कनक भवन का, जो कि बहुत ही सुंदर बहुत ही भव्य मंदिर बना हुआ है और यहाँ पे अक्सर पूजा पाठ चलती रहती है। यहाँ पे हमारे माता विराजमान और श्री राम जी विराजमान हैं और यहाँ पे गुरुजी पाठ करते हुए। तो आइए चलते हैं अब हम आगे। तो यहाँ पे रखी हैं शिलाएं, जो विभिन्न जगह से शिलाएं आई हुई हैं और अयोध्या मंदिर में जो मूर्तियां बनाई जाएंगी वो इन्हीं शिलाओं से बनाई जाएंगी। तो आइए जानते हैं कि ये शिलाएं कहाँ-कहाँ से आई हुई हैं। तो पहले जो रखी थी वो नेपाल से आई थी और ये दूसरी शिलाएं जो हैं वो राजस्थान से आई हैं और इससे आगे जो शिलाएं रखी हुई हैं वो कर्नाटका से आई हुई हैं।
के गांव से आई है?
कर्नाटका से।
अच्छा, आप कर्नाटका से हैं?
हाँ,
अच्छा
उधर का शिले, अब उधर राम हुआ ना, वो भी वो, वो शिल्प।
अच्छा अच्छा।
तो ये अंकल खड़े थे, यही लोग लेके आए हैं इन शिलाओं को। और ये दीपक जो रखा है वो भी इनके यहाँ से आया हुआ है। तो ये दीपक की विशेषता आपको बताएं कि इसमें 500 किलो घी एक बार में पड़ेगा और ये दो ढाई महीने तक दीपक जलेगा और बहुत ही बड़ा दीपक है ये, दुनिया का मेरे नज़र में तो सबसे बड़ा दीपक है। तो आइए अब हम चलते हैं आगे। और यहाँ पे चल रहा है भंडारा, जो कि ये लोग तेलंगाना से आए हुए हैं और ये लोग विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता हैं और यहाँ पे 20 दिनों से भंडारा चल रहा है और ये पूरा फरवरी भंडारा यहाँ पे चलेगा और बहुत ही स्वादिष्ट भंडारा था। तो हमने भी यहाँ से भंडारा खाया, जो कि मैं आपको बता दूँ यहाँ पे 3 सब्जियाँ थीं और यहाँ पे जो है हलवा भी दे रहे थे ये लोग और चावल भी थे। तो हम लोगों ने यहाँ से पेट भर के खाना खाया और उसके बाद मुझे थोड़ा फीवर हो रहा था। फिर इन्होंने मेरा हाथ देखने के बाद मेरा नाम पूछा और एड्रेस पूछने के बाद मुझे इन्होंने फीवर की दवा दी और दवा लेने के बाद हम लोग चल दिए यहाँ से आगे राम पैड़ी के तरफ। और यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा तादाद में भक्तगण आए हुए थे और यहाँ पे अगर आपको आना है तो आप 5 बजे से आ सकते हैं और 7 बजे तक आप यहाँ पे आरती का आनंद ले सकते हैं। और तो अब हम आपको लेके चलते हैं जन्नत में नाइट शो लेज़र लाइट के थ्रू। ये देखिए दोस्तों, आप भी बिल्कुल यहाँ पे आके खो जाएंगे, आपके दो घंटे चार घंटे कब निकल जाएं आपको पता ही नहीं लगेगा। और इतने बड़े पर्दे पे पूरी रामायण चलती रहती है। यहाँ पे कई घंटे लोग ऐसे ही बिता देते हैं और मेरा तो बिल्कुल जाने का मन ही नहीं कर रहा था यहाँ से। ये देखिए एक बार आप खूबसूरत नज़ारा। दोस्तों अगर आप Ayodhya आ रहे हैं तो यहाँ पे ज़रूर आएँ, यहाँ पे आना ना भूलें, बहुत ही यूनिक जगह है ये। तो फाइनली अब हम आ चुके हैं बाहर और ये है रात का नज़ारा, जो रात को यहाँ पे बिल्कुल चार चांद लगाया था। यहाँ की खूबसूरती देख के आपका मन जो है मोहित हो जाएगा।
सो फाइनली गाइज हम लोगों के दर्शन बहुत अच्छे तरीके से हो चुके हैं और 500 सालों बाद ऐसी खुशी हम लोगों को मिली है कि आप लोगों को पता ही कितने ज़्यादा खुश हैं, पूरा हिंदुस्तान खुश है और हम लोग बहुत अच्छे से और बहुत प्यारे से हम लोगों के दर्शन हुए और श्री राम जी के दर्शन करने के बाद एकदम मन जो है वो बाग बाग हो चुका है। और आप लोग भी जरूर आइएगा एक बार यहाँ पे और देखिए कितना भव्य ये Ayodhya नगरी बन के अभी रेडी हो चुकी है और कुछ काम जो है अभी लगभग टेन परसेंट काम बचा हुआ है वो चल रहा है। और जिसको भी यहाँ पे आना है, रूम कैसे लेना है या कहाँ रुकना है और खाना पीना कैसा है और कहाँ खाएं, तो ये सब हम लोग आपको जानकारी तो यूट्यूब पे तो बता ही चुके हैं अपने ब्लॉग के थ्रू। और जिसको भी अगर और कुछ एक्स्ट्रा जानना हो तो हमें कमेंट जरूर करें और उसमें हम लोग आपको जरूर एक से एक परसेंट रिप्लाई देंगे। तो जय श्री राम, हर हर महादेव। एक बार पधारिए अपनी Ayodhya नगरी। जय श्री राम।
प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम।